आज हम आप लोगों को पीसीआर के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पीसीआर का फुल फॉर्म है polymerase chain reaction. Polymerase chain reaction अर्थात पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया को पीसीआर कहा जाता है। और पीसीआर क्या है ये समझने के लिए पहले पीसीआर के फुल फॉर्म को देख लेते हैं। फुल फॉर्म से ही आपको समझ में आ जाएगा कि पीसीआर क्या है। तो इसमें पहला वर्ड है पॉलीमरेज, जिसमें पॉली का मतलब है एक से ज्यादा। पॉली का क्या मतलब है? एक से ज्यादा। और मरेज का अर्थ है फॉर्मेशन या बनना आप कह सकते हैं। अतः पॉलीमरेज शब्द का अर्थ हुआ एक से ज्यादा कॉपी का बनना। और चेन रिएक्शन का अर्थ है श्रृंखला अभिक्रिया, यानी श्रृंखला, एक लाइन, एक कतार या बार बार, या कह लीजिए कि एक के बाद एक बनता जाए तो श्रृंखला अभिक्रिया हो गई। इस प्रकार से कुल मिलाकर के इसका अर्थ हुआ कि डीएनए की मल्टीपल कॉपी बनना ही पीसीआर है। डीएनए की मल्टीपल कॉपी बनना ही क्या है? पीसीआर है। मतलब एक सिंगल डीएनए से बहुत से डीएनए बनाने का कार्य पीसीआर करता है। जैसे फोटोकॉपी मशीन होती है, जैसे फोटोकॉपी मशीन में हम एक मूल कॉपी ले जाते हैं और कई सारी फोटोकॉपी निकला लाते हैं, बिल्कुल वही कार्य पीसीआर का होता है, वैसे ही ये कार्य करता है। तो पीसीआर एक ऐसी मशीन है जो डीएनए की कई सारी कॉपी करता है, ये भी हम कह सकते हैं। तो इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा अलग किए गए जीन या डीएनए खंड की पीसीआर विधि से बड़े कम समय में अनेक प्रतिलिपियां तैयार की जाती हैं या अनेक कॉपी बनाई जाती हैं। अगर आप लोग इलेक्ट्रोफोरेसिस पर वीडियो देखना चाहते हैं, टिप्पणी इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षा के लिए, तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो इसकी खोज कैरी मुलिस ने सन 1985 में की थी। पीसीआर की खोज कैरी मुलिस ने सन 1985 में की थी। और पीसीआर की मशीन का नाम आपको बता दें, पीसीआर की मशीन का नाम थर्मोसाइक्लर है, थर्मोसाइक्लर। अब ये जो पीसीआर की मशीन है इसके लिए क्या-क्या जरूरी है, मतलब प्रोसेस करने के लिए क्या-क्या आवश्यक है, यानी मशीन में डालने के लिए क्या-क्या जरूरत पड़ती है। तो एक DNA template, न्यूक्लियोटाइड, DNA polymerase और प्राइमर, ये सारी चीजें इस पीसीआर मशीन में डाली जाती हैं। तो पीसीआर अथवा पॉलीमरेज चेन रिएक्शन तीन चरणों में पूरी होती है। थ्री स्टेप हैं इसके। तो पहला स्टेप है डीनेचुरेशन। नेचुरल यानी प्राकृतिक होता है और डीनेचुरेशन यानी अप्राकृतिक या कह लीजिए कि निष्क्रियकरण। तो इसके अंतर्गत एक जो डीएनए खंड होता है उस डीएनए खंड को दोनों उसके जो स्ट्रैंड होते हैं उसको अलग अलग किया जाता है। तो पहले पद डीनेचुरेशन के अंतर्गत 20 से 30 न्यूक्लियोटाइड से बने संश्लेषित प्राइमर को बड़ी मात्रा में pcr machine में डालते हैं। जो pcr machine है इसमें क्या डाला जाता है, तो प्राइमर को डाला जाता है बड़ी मात्रा में, 20 से 30 न्यूक्लियोटाइड के जो बने होते हैं, और उसमें उस जीन को डालते हैं जिसका प्रवर्धन करना होता है। अब जिसका प्रवर्धन करना है उस जीन को भी उसी में डाल देते हैं। इस मिश्रण को 98 डिग्री तक, लगभग में है ये 98 डिग्री तक गर्म करते हैं, जिससे जीन या DNA के दोनों स्ट्रैंड अलग हो जाते हैं। यानी 98 डिग्री तक टेम्परेचर उसको जब दिया जाता है लगभग में, तो क्या होता है कि इतने हाई टेम्परेचर से जो जीन है या DNA के जो स्ट्रैंड है वो अलग-अलग हो जाते हैं। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, DNA के दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग हो गए हैं। इसी क्रिया को डीनेचुरेशन कहा जाता है। तो कुल मिलाकर के पहले पद में अगर कहा जाए तो क्या होगा कि पहले स्टेप में DNA के नेचुरेशन फॉर्मेट को खत्म किया जाता है, और कैसे करेंगे तो हाई टेम्परेचर देकर अलग करते हैं DNA के दोनों स्ट्रैंड को, और ऐसा करने से DNA के दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग हो जाते हैं, जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है। आते हैं दूसरे स्टेप पर,
प्राइमर का एनीलिंग। सेकेंड स्टेप है प्राइमर का एनीलिंग।
तो उपर्युक्त मिश्रण को, यानी जो प्रथम पद से मिश्रण प्राप्त हुआ है, उस उपर्युक्त मिश्रण को 60 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करते हैं। अब पहले तो 98 डिग्री तक लगभग में गर्म किया, अब क्या किया जाता है, उसी मिश्रण को 60 डिग्री सेंटीग्रेड तक ठंडा करते हैं। सामान्यतः ठंडा करने पर DNA के दोनों स्ट्रैंड पुनः युग्मित होकर DNA अणु बना लेते हैं, और जब 60 डिग्री तक ठंडा किया जाता है तो जो DNA के दोनों स्ट्रैंड अलग-अलग हो, हो गए थे, अब वो दोनों स्ट्रैंड पुनः से युग्मित होकर के DNA का एक अणु बना लेते हैं। किंतु माध्यम में प्राइमर्स की अधिक मात्रा होने के कारण DNA के कुछ पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड अनुपूरक प्राइमर के साथ क्षार युगल बना लेते हैं, या कह लीजिए बेस पेयर बना लेते हैं। इसी क्रिया को उपक्रामक या प्राइमर का एनीलिंग कहा जाता है। तो
कुल मिलाकर सेकंड स्टेप में क्या हुआ कि दोनों स्ट्रैंड पर प्राइमर आकर जुड़ते हैं, या कह लीजिए कि बाइंडिंग करते हैं। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है कि 5 टू 3 प्राइम वाले स्ट्रैंड में 3 प्राइम की तरफ प्राइमर आकर जुड़ा है, और ऐसे ही दूसरे स्ट्रैंड 3 टू 5 प्राइम वाले पर भी 3 प्राइम की तरफ प्राइमर आकर जुड़ा है, और साथ में ही पॉलीमरेज एंजाइम आकर बैठ जाता है। चेन को पूरा करने के लिए पॉलीमरेज एंजाइम आकर बैठता है। अब शुरू होता है तीसरा स्टेप।
आते हैं तीसरे स्टेप पर, तृतीय पद पर उपाक्रम का विस्तार या एक्सटेंशन ऑफ प्राइमर पर। तो उपर्युक्त घोल में थर्मोस्टेबल टक DNA polymerase enzyme तथा चारों प्रकार के डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के फास्फेट अणुओं को मिलाया जाता है। यानी कहने का मतलब ये हुआ, जो उपर्युक्त घोल प्राप्त हुआ है उसमें थर्म उसमें क्या कहते हैं कि थर्मोस्टेबल टक DNA polymerase enzyme को और चारों प्रकार के जो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स के ट्राइफॉस्फेट अणु हैं उनको मिला दिया जाता है। अब जीनोमिक DNA दोनों स्ट्रैंड को या दोनों स्ट्रैंडों को टेम्पलेट की तरह उपयोग में लाकर DNA पॉलीमरेज एंजाइम उपाक्रम पर या कह लीजिए कि प्राइमर पर पूरक न्यूक्लियोटाइड को जोड़ते हैं। यानी जहां पर नहीं लगे हुए हैं वहां पर न्यूक्लियोटाइड को ये लगाते हैं। कौन? तो DNA polymerase enzyme primer पर क्या करते हैं? पूरा करते हैं, पूरा करते हैं उसको। इस क्रिया को ही उपाक्रमक का विस्तारण कहा जाता है, यानी उसका विस्तार करना, फुल रूप से उसको DNA को बना देना।
कुल मिलाकर तीसरे स्टेप में जहां पर DNA पॉलीमरेज आकर बैठा था वहां से वो DNA के दोनों स्ट्रैंड को बाइंडिंग करना शुरू कर देता है।
और किससे बाइंडिंग करता है? तो टक पॉलीमरेज से बाइंडिंग करता है। किससे करेगा? टक पॉलीमरेज से, DNA पॉलीमरेज से नहीं, टक पॉलीमरेज से बाइंडिंग करता है। क्यों? क्योंकि इस क्रिया में टेम्परेचर बहुत अधिक हो जाता है, इसलिए DNA जो पॉलीमरेज है इसकी जगह पर टक पॉलीमरेज का यूज किया जाता है। और काहे की यूज करते हैं? तो अधिक हीट होने पर ये खराब नहीं होते हैं, इसलिए इनको यूज किया जाता है। क्योंकि ये जो टक पॉलीमरेज है ये थर्मस एक्वेटिकस, नाम क्या है, थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से प्राप्त किया जाता है। बता दें कि ये बैक्टीरिया गर्म झरनों आदि में पाए जाते हैं। पीसीआर अथवा पॉलीमरेज श्रृंखला अपक्रिया के बारे में कुछ जानकारी आपको और बता देते हैं। पॉलीमरेज श्रृंखला अपक्रिया में या पीसीआर के प्रत्येक चक्र में केवल एक से दो मिनट का समय लगता है। यानी पीसीआर का हर एक चक्र जो है उस एक चक्र में एक से दो मिनट का समय लगता है और 20 चक्र के अंत में दो की घात 20 अर्थात वन मिलियन से भी अधिक DNA अणु बन जाते हैं। 20 चक्र के अंत में दो की घात 20 मतलब क्या हुआ इसका, वन मिलियन से भी अधिक DNA अणु बन जाते हैं। अगर माध्यम में पर्याप्त मात्रा में डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड्स उपस्थित हैं तो ये होता है। 20 चक्र में या 20 चक्र के अंत में कितने बनेंगे, वन मिलियन से भी अधिक DNA अणु बनते हैं, कॉपीज बनती हैं। आपको और एक बात बता दें कि थर्मोस्टेबल DNA पॉलीमरेज को टक DNA पॉलीमरेज कहा जाता है। जो थर्मोस्टेबल DNA पॉलीमरेज है इसको टक DNA पॉलीमरेज कहते हैं, क्योंकि इसे थर्मस एक्वेटिकस नामक बैक्टीरिया से प्राप्त किया जाता है। और मैंने आपको बताया कि थर्मस एक्वेटिकस जो बैक्टीरिया है ये गर्म झरनों तथा हाइड्रोथर्मल वेंट्स में रहते हैं या कह लीजिए कि पाए जाते हैं, और इनकी पॉलीमरेज एंजाइम जो होती है वो उच्च ताप पर भी क्रियाशील रहती है।
चलिए अब जानते हैं कि पीसीआर क्यों करना पड़ता है। तो जैसे एक DNA किसी जीव से लिया गया और स्टडी करने के लिए लिया गया। अब स्टडी केवल एक DNA से ही पूरी नहीं हो पाएगी, बहुत सारी स्टडी करना होता है, बहुत सारी चीज़ें खोजना होता है। उसके लिए हमें बार बार DNA की जरूरत होगी। अब यदि बार बार किसी जीव से DNA लेंगे तो वह जीव मर जाएगा। इसी वजह से एक सिंगल DNA से पीसीआर की हेल्प से कई सारी प्रतियां, कई सारी कॉपीज बनाई जाती हैं, ताकि उसी DNA से यानी उसी एक DNA की कॉपी से बहुत सारी स्टडी की जा सके।
आशा है आप सभी लोगों को पीसीआर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।